नमस्कार दोस्तों, एक electric gyan में आप लोगों को स्वागत है। दोस्तों आज मैं बतलाने जा रहा हूँ टूल मोटर के बारे में। दोस्तों टूल मोटर में हीटिंग हाइट कट कैसे फिट करें, कहाँ फिट करें। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कॉइल के ऊपर ही हीटिंग हाइट कट को लग रख कर बांध देते हैं। ऐसा ना करें दोस्तों। इसके बारे में अगर जानकारी लेना चाहते हैं तो सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बगल में बेल घंटी दिया है उस पर टच कर ले। तो दोस्तों ये वाइंडिंग पहले से कर दिए हैं। करने के बाद ये जितना तार है तार को अच्छी तरह से छील ले। स्टार्टिंग रनिंग है और स्टार्टिंग का दूसरा सिरा छोड़कर स्टार्टिंग पहला वाला स्टार्टिंग और दूसरा वाला का पहला वाला कॉइल आपस में टच करके ज्वाइंट कर लें, अच्छी तरह से ज्वाइंट कर लिए। उस पर से स्लीविंग चढ़ा लें, इस पर स्लीविंग चढ़ा लें और दूसरा रनिंग भी उसी तरह से कनेक्शन कर ले। स्टार्टिंग का दूसरा सिरा छोड़कर पहला वाला कॉइल और दूसरे वाला में कनेक्शन करके स्लीविंग चढ़ा लिए। और बच गया स्टार्टिंग रनिंग का एक एक सिरा, स्टार्टिंग एक रनिंग का एक एक सिरा आपस में अच्छी तरह से ज्वाइंट कर ले। ज्वाइंट करने के बाद हीटिंग हाइट कट इस पर जोड़ ले। जोड़ने के बाद सोल्ड से अच्छी तरह से सोल्ड करना है। सोल्ड करके इसको स्लीविंग लगा लें। इसको रनिंग स्टार्टिंग कॉइल के दोनों बीचों बीच में डालना है। डाल लिए। डालने के बाद इस पर से स्लीविंग चढ़ा लेंगे। चढ़ाने के बाद इसमें जो मोटर में छेदा दिया है कनेक्शन बाहर निकालने के लिए, उसको जो हीटिंग वाला है मेन में दिया जाएगा, जो रनिंग स्टार्टिंग का एक एक सिरा बचा है ये दोनों कंडेंसर पर जाएगा। ऐसे हो गया। तो दोस्तों इसको धागा से अच्छी तरह से बांध ले। बांधने के बाद इसको अच्छी तरह से साइज कर ले ताकि आर्मेचर घुसाने में दिक्कत ना हो। इसके बाद सीरीज में लगाकर इसको चेक करेंगे। ये ओके हो गया, दोनों तरह भी बांध लिए हैं। सीरीज है, सीरीज बोर्ड में लगाकर इसको बारी बारी से चेक कर लेंगे। पहला सिरा मेन में जोड़ लिए हैं सीरीज का और दूसरा सिरा जल रहा है, आपस में टच करने वाला सीरीज काम कर रहा है। और उसी तरह से जो कंडेंसर का पोल निकाले हैं इस पर से बारी बारी से दोनों में लगाकर टच कर लेंगे। ये जल रहा है, काम कर रहा है सीरीज वाला, दूसरा भी काम कर रहा है। उसके बाद बॉडी देखेंगे, बॉडी अर्थ बन रहा है कि नहीं, नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे वीडियो अगर अच्छी लगी तो कमेंट करें, शेयर ज़रूर करें।